सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग का रहने वाला है lecture number third of GK PYQ series. चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। पहला क्वेश्चन आपका ये रहा, the Indian Olympic Association is affiliated to, भारतीय ओलंपिक संघ किससे संबंधित रखता है, यानी किससे संबंधित है? तो International Olympic Council, International Olympic Association, International Olympic Federation या फिर इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। सही आंसर होगा यहाँ पे option number fourth, International Olympic Committee. अगर हम इस कमेटी की बात करें तो it was formed on 1894। इसके करंट टाइम पे प्रेसिडेंट हैं Thomas Bach and this International Olympic Committee has its headquarter in Lausanne, Switzerland. ठीक है, तो इसका हेडक्वार्टर है आपका लॉसाने स्विट्ज़रलैंड में। और यहीं पे और भी बहुत सारे हमारे जो स्पोर्ट्स के फेडरेशन उनका हेडक्वार्टर है, जैसे कि आपका जो इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन है उसका भी हेडक्वार्टर आपका लॉसाने स्विट्ज़रलैंड में ही। बट ध्यान रखना जो आपका फीफा है, ठीक है, फीफा, इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिच में है, ठीक है, Zurich Switzerland. Talking about its logo, तो इसके लोगो में टोटल इस तरह के आपको फाइव रिंग्स देखने को मिलेंगे डिफरेंट कलर्स की। और ये जो फाइव रिंग्स हैं ये फाइव कॉन्टिनेंट्स के यानी पांच महाद्वीपों के रीयूनियन को दिखाती हैं, ठीक है, because ये माना जाता है, ज्योग्राफी हम लोग पढ़ेंगे कि पूरा जो हमारा लैंड मास है वो एक साथ एग्जिस्ट करता था, जिसको कि हम बोलते थे पैंजिया, और जो पूरा पानी था ओशन था उसको पैंथलासा बोलते थे। ये फिर पैंजिया फर्दर ब्रेक हुआ और ये डिफरेंट सेवन कॉन्टिनेंट्स में निकल के आया। लेकिन हमें पता है कि एक जो हमारा कॉन्टिनेंट है that is Antarctica, that is inhabitable. Inhabitable का मतलब है यहाँ पे कोई नहीं रहता, because यहाँ पे जो कंडीशंस हैं वो काफ़ी एक्सट्रीम है। तो ये पांच कौन से कॉन्टिनेंट है, because एक तो चलो ये हट गया तो छः हो गए। एक्चुअली में पांच ऐसे हुए कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को हम सिर्फ अमेरिका डील कर लेते हैं, ठीक है। Then एक हो जाता है हमारा एशिया, then हो जाता है यूरोप, ठीक है, एंड then Australia नहीं करते हम, ओशिनिया करते हैं, because उसमें आपका सब कुछ न्यूजीलैंड वगैरह ये सारे कंट्रीज़ भी आ जाते हैं, एंड the remaining Africa. तो ये डिफरेंट फाइव कॉन्टिनेंट्स के रीयूनियन को ये दिखाता है, ये जो पर्टिकुलर लोगो है ओलंपिक का, ना कि ऑडी का, ठीक है। ऑडी का कैसा होता है, ऑडी का ऐसा होता है, है ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। Question number second, what is the full form of DFC का पूर्ण रूप क्या है? तो डीएफसी का dead food chain, dark food chain, detritus food chain या फिर डेंजरस फूड चेन। तो देखिए फूड चेन तो पक्का होगा, ये बात तो क्लियर है, तो फूड चेन तो सब में ही है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, डेड, डार्क, डेट्रिटस या फिर डेंजरस। तो यहाँ पे आंसर होगा option number third, detritus. Detritus का मतलब क्या होता है? डेट्रिटस का मतलब है कोई चीज़ जो डीके हो रही है, जो कोई चीज़ सड़ रही है, उसको हम बोलते हैं डेट्रिटस, ठीक है। और इसी को ही हम बोल देते हैं ह्यूमस भी, जो कि डार्क कलर का एमॉर्फस कंपाउंड होता है। It is dark amorphous solid compound. और ये जो ह्यूमस है, जिसको कि हम ऑर्गेनिक मैटर भी बोलते हैं, ये डीके होता है with the help of certain micro organisms, ठीक है। कुछ छोटे सूक्ष्म सूक्ष्म जीव होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल बैक्टीरिया वगैरह हैं, वो इस जैसे अब ये डेट्रिटस ऑर्गेनिक मैटर है क्या, तो जैसे पत्तियां गिरती हैं, पत्तियां झड़ती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग भी, हम लोग की डेथ होती है तो किस किसी धर्म में होता है कि भाई ठीक है जला दिया जाता है और किसी धर्म में क्या होता है कि भाई गाड़ दिया जाता है सिंपल, ठीक है। तो हमारा जो बॉडी है कि वो डीके होता है, तो हम भी एक ऑर्गेनिक मैटर ही है, या फिर कोई एनिमल को मान लेते हैं, एनिमल कोई की डेथ हो गई या फिर जो कोई प्लांट हो गया या फिर कोई पत्तियाँ गिरती हैं, तो ये ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक है। और ये जो ऑर्गेनिक मैटर है ये डीके होता है, उनको डीके करने का काम करता है, सड़ाने का एक तरह से काम करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, जिनको हम सूक्ष्म जीव बोलते हैं। और ये micro organisms in this detritus food chain are called as detrivores, इनको हम डेट्रीवोर्स के नाम से जानते हैं, जिसको क्या करते हैं, डीके करते हैं। जो डेट्रिटस होता है, जो कि कुछ और नहीं बल्कि हमारा ऑर्गेनिक मैटर है, जिसको कि हम ह्यूमस के नाम से भी जानते हैं। ऑलराइट, बाकी फूड चेन और भी डिफरेंट टाइप्स की होती हैं, जैसे टेरेस्ट्रियल फूड चेन होती है। टेरेस्ट्रियल फूड चेन का अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे फॉर एग्जांपल घास है, घास को कैटरपिलर खाता है, कैटरपिलर को फ्रॉग खाता है, फ्रॉग को देन स्नेक खाता है, स्नेक को देन ईगल उठा के ले जाती है, ठीक है। तो वो क्या है, टेरेस्ट्रियल। ऐसे ही हम लोगों की एक्वेटिक फूड चेन भी होती है, बट वो जब क्वेश्चंस आएंगे तो हम सारी चीज़ें देखेंगे, ठीक है। Moving on towards the next question, number of members in the second session of the Indian National Congress, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे सत्र में सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की अगर बात करें तो it was formed on 1885, 1885 में। और इसके अगर हम इमीडिएट रीज़न की बात करें कि ये बना क्यों था, इसका तात्कालिक कारण क्या था, what was the immediate cause, तो इसका तात्कालिक कारण था इल्बर्ट बिल कॉन्ट्रोवर्सी, ठीक है। इल्बर्ट बिल कॉन्ट्रोवर्सी, ये इल्बर्ट बिल अगर बात करें तो 1883 में सबसे पहले आया था। 1883 में जब बिल आया तो इसने ये कहा कि जो अब यूरोपियंस हैं, फिर जो ब्रिटिशर्स हैं, फिर ब्रिटिश सब्जेक्ट्स हैं, उनका ट्रायल एक इंडियन जज के भी अंडर चल सकता है, जिसकी वजह से बहुत बैकलैश झेलना पड़ा इस इल्बर्ट बिल को, और इसी को हम बोलते हैं इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी। ये आया था बिल रिपन के टाइम पे, रिपन उस समय वाइसरॉय होता था, तो इसलिए रिपन को भी काफ़ी बैकलैश झेलना पड़ा। किसके द्वारा? ब्रिटिशर्स के द्वारा, बिकॉज उनका ये मानना था ब्रिटिशर्स का कि ये इंडियंस हमें सज़ा नहीं सुना सकते हैं, उनके अंडर में हमारा ट्रायल नहीं चलना चाहिए, तो उनका ऐसा मानना था, ठीक है। तो ये चीज़ इंडियंस भी बैठ मतलब एक तरह से देख रहे थे और उनको ये चीज़ बहुत ही डिमीनिंग फील हुई कि एक तरह से रेशलिज्म ब्रिटिशर्स ख़त्म नहीं करना चाहते इंटेंशनली, तो उसका एक इमीडिएट रीज़न माना जाता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन का, ठीक है। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस की अगर बात करें आईएनसी की, तो 1885 में ये बनता है और इसके फाउंडर माने जाते हैं कौन? Allan Octavian Hume, A O Hume in short. ये एक ऑर्निथोलॉजिस्ट था, यानी पक्षी विज्ञानी था, जिसको फादर ऑफ इंडियन ऑर्निथोलॉजी के नाम से भी जानते हैं। और अगर हम बात करें इंडियन नेशनल कांग्रेस की, तो जो फर्स्ट सेशन होता है वो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में होता है, जो कि बॉम्बे में है। कब होता है? 1885 में। और ये जो सेशन है वो प्रिसाइड कौन करते हैं? वोमेश चंद्र बैनर्जी इस सेशन को करते हैं प्रिसाइड।
एंड then second session होता है 1886 में, पहला 1885 में और सेकेंड सेशन होता है 1886, 1886 में। और ये जो सेशन है इसको प्रिसाइड करते हैं बदरुद्दीन तैयब जी, सॉरी बदरुद्दीन तैयब जी बोल रहा हूँ, ये सेकंड सेशन होता है आपका 1886 कैलकाटा में और इसको प्रिसाइड करते हैं दादा भाई नौरोजी, ठीक है, इसको प्रिसाइड करते हैं दादा भाई नौरोजी, जिन्होंने कांग्रेस के टोटल तीन सेशंस को प्रिसाइड किया। बाकी जब दादा भाई नौरोजी के रिस्पेक्ट में कोई क्वेश्चन आएगा तो वहाँ सारी चीज़ें हम देखेंगे दादा भाई नौरोजी से रिगार्ड को लेकर, ठीक है। थर्ड सेशन अगर हम बात करें, तीसरा ये हुआ 1887 में, यूजुअली दिसंबर के महीने में कांग्रेस के सेशन हुआ करते थे। अठारह सौ सत्तासी में जो हुआ इसको प्रिसाइड किया बदरुद्दीन तैयब जी ने और ये पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट बने कांग्रेस के, बदरुद्दीन तैयब जी। और ये पर्टिकुलर सेशन कहाँ पे हुआ था ये भी आपसे पूछ लेता है, तो ये मद्रास में ये सेशन हुआ था। And the fourth session was जो 1888 में होता है और इसको प्रिसाइड करते हैं कौन, इसको प्रिसाइड करते हैं जॉर्ज यूल, जो कि पहले कांग्रेस के ब्रिटिश या ब्रिटिश या फिर इंग्लिश प्रेसिडेंट भी बने। और ये इलाहाबाद में जो है ये सेशन ऑर्गेनाइज होता है। अगर हम कांग्रेस की बात कर लें तो एनी बेसेंट इसकी पहली महिला अध्यक्ष बनी या फिर फर्स्ट विमेन प्रेसिडेंट बनी कांग्रेस की। इन्होंने कौन सा सेशन को प्रिसाइड किया, 1917 का। आप में से कुछ लोगों को 1916 का सेशन याद होगा जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट यानी नरम दल और गरम दल एक साथ आए। तो उसके अगला वाला सेशन 1917 में हुआ था कलकत्ता में, इसको प्रिसाइड किया था। और अगर हम बात करें पहले पहली इंडियन विमेन प्रेसिडेंट कौन बनी कांग्रेस की, तो she was Sarojini Naidu, ठीक है। सरोजनी नायडू की अगर हम बात करें तो इन्होंने 1925 का जो है कानपुर का सेशन उसको प्रिसाइड किया था। और इसके एक साल जो पहले सेशन हुआ 1924 में, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट था, because जो 1924 का सेशन था इसको महात्मा गांधी ने प्रिसाइड किया, गांधी जी ने, और ये एकमात्र सेशन था जिसको कि गांधी जी ने प्रिसाइड किया, first and the last also. और पहले सेशन को अटेंड किया था बहत्तर लोगों ने और दूसरे सेशन को अटेंड किया था चार सौ चौंतीस, फोर थर्टी फोर लोगों ने। ये सेकंड की बात कर रहा है। अठहत्तर अगर हम बात करें 78, तो इतने लोगों ने हिस्सा लिया था डांडी मार्च में, यानी इतने लोगों ने मार्च किया था डांडी मार्च में गांधी जी के साथ, जो साबरमती से डांडी तक मार्च किया था गांधी जी ने इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन इन 1930। क्लियर। एंड आपको चलो मैं ही बताता हूँ अभी तो, अभी हम लोगों ने चीज़ें करी नहीं है। इंडियन नेशनल कांग्रेस जब बनी तो इसको लेके काफ़ी थ्योरीज भी आई, जैसे कि सबसे पहले एक थ्योरी थी सेफ्टी वॉल्व थ्योरी, ठीक है, सेफ्टी वॉल्व थ्योरी की Congress is like safety valve, तो ये थ्योरी दी थी लाला लाजपत राय जी ने। ऐसे ही कांग्रेस को अ फैक्ट्री ऑफ सेडिशन बोला था, ये a factory of sedition, sedition का मतलब है देशद्रोह या फिर राजद्रोह, यानी राजद्रोह की एक फैक्ट्री है कांग्रेस, ऐसा बोला था उस समय के वॉइस रॉय डफरिन। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि जब कांग्रेस बनी थी तो कौन था वॉइस रॉय, तो आंसर वुड बी डफरिन। और कॉन्स्पिरेसी थ्योरी दी थी आरपी दत्त ने। अगर पूछ ले कि who gave the conspiracy theory, तो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी दी थी आरपी दत्त ने।
ठीक है, आर पी, आर बी नहीं होगा, आर पी दत्त। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, during the second five year plan how many integrated steel plants were set up with the foreign collaboration. तो पिछले लेक्चर में ही हम लोगों ने किया था कि जितने भी सारे पंचवर्षीय योजना उसमें से हम लोगों ने पाँच कर लिए हैं, तो जल्दी से उसको रिवाइज करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे मैं लिखने वाला नहीं हूँ because हम लोग कर चुके हैं। ठीक है, तो फाइव ईयर प्लान अगर हम बात करें तो हमने कहाँ से लिए हैं, सोवियत यूनियन से ये कॉन्सेप्ट लिया है। एक्चुअल में प्लानिंग स्टार्ट कब हुई थी, 1938 में हम लोगों ने नेशनल प्लानिंग कमेटी, हम लोगों ने नहीं, सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी और जवाहरलाल नेहरू ने उसको प्रिसाइड किया था। देन 1944 में 1944 में बॉम्बे प्लान आता है, जहाँ पे कुछ हमारे बिजनेसमैन आते हैं, इकट्ठा होते हैं और एक plan, economic plan, economic framework रखते हैं इंडिया के लिए। देन पोस्ट इंडिपेंडेंस हमने यहाँ से यूएसएसआर से ये कॉन्सेप्ट लिया इसका फाइव ईयर प्लान्स का, और प्लानिंग कमीशन एंड योजना आयोग का गठन किया इसको इंप्लीमेंट करने के लिए। देन हमारा जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था वो 1951 में स्टार्ट होता है, 1951 में, based on the Harrod Domar model. ठीक है, हैरड डोमर मॉडल पे बेस्ड था ये। एंड अगर हम बात करें तो इसमें हमने कुछ डैम्स इंपॉर्टेंट सेटअप किए थे, जैसे कि भाखड़ा नंगल डैम सेटअप किया था जो कि हमारा लार्जेस्ट डैम है और हाईएस्ट ग्रेविटी डैम भी है, और हीराकुड डैम जो कि इंडिया का लॉन्गेस्ट डैम है उसको सेटअप किया था। सेकेंड फाइव ईयर प्लान की अगर बात करें तो 1956 से लेके ये चला था 61 तक, और ये था आपका महालनोबिस मॉडल पे बेस्ड, बिकॉज पीसी महाल महालनोबिस ने ये कॉन्सेप्ट दिया था। पीसी महालनोबिस का हमने पढ़ा था 29 जून को उनका जन्म होता है, जिस दिन हम स्टैटिस्टिक्स डे मनाते हैं, यानी कि सांख्यिकी दिवस मनाते हैं। और सेकंड में हमने ये भी पढ़ा था कि ये, ये it was based on rapid industrialisation पे बेस्ड था, ये इंडस्ट्रियलाइजेशन करना था। और यहाँ पे तीन इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट सेटअप हुए थे, एक तो राउरकेला जो कि उड़ीसा में है, दुर्गापुर जो कि वेस्ट बंगाल में है, और तीसरा भिलाई जो कि छत्तीसगढ़ में। इसको हमने याद ऐसे रखा था कि केला खाया था जर्मनी के साथ, दुर्गा जी की पूजा करी थी ब्रिटेन के साथ, और पिलाई करी थी यूएसए और पाकिस्तान की मिलके किसके साथ, यूएसएसआर यानी कि रशिया के साथ। तो इस तरह से हमने देखे थे, टोटल तीन थे। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर होगा। ठीक है, फिर हमने देखा था कि थर्ड के बाद हमने, हमें, हमने देखा था प्लान हॉलीडेज 1966 से लेके 69 तक। तो थर्ड फाइव ईयर प्लान के बाद 1966 से लेके 69 तक हमारा था प्लान हॉलीडेज, जहाँ पे कोई भी फाइव ईयर प्लान नहीं आता है। देन उसके बाद हमारा फोर्थ फाइव ईयर प्लान आता है, जो चौथा पंचवर्षीय योजना था, इसमें सिर्फ हमें इतना याद रखना है। और थर्ड फाइव ईयर प्लान में क्यों इतना, मतलब क्यों प्लान हॉलीडेज आते हैं, बिकॉज काफ़ी बड़ा फेलियर हो गया था। थर्ड फाइव ईयर प्लान में जो हमने टारगेट रखा था दैट वाज 5.6% और अचीव हुआ था 2.8%। फोर्थ जो फाइव ईयर प्लान था वो गडगिल फॉर्मूले पे बेस्ड था। किस पे बेस्ड था? गडगिल फार्मूला पे। एंड जो फिफ्थ फाइव ईयर प्लान था इसमें गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था, मिनिमम नीड्स प्रोग्राम आए थे, and it was based on DP Dhar model. ठीक है, डीपी धर मॉडल पे बेस्ड था ये। Moving on towards the next question, which structural layer in some cell types is composed mainly of carbohydrates like cellulose, hemicellulose, lignin in a ratio of this, and some fatty substances like wax.
तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप इस चीज़ को याद कर लें कि किस रेशियो में, बिकॉज कल भी हम लोगों ने एक क्वेश्चन देखा था, वहाँ पे मैंने बताया था कि कैसे वो क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है। जैसे वो हमने देखा था, आपको वो मैंने आपको बताया था कि इंदिरा गांधी ने 1968 में, 1968 में स्टैम्प रिलीज़ किया था वीट रेवोल्यूशन नाम का। तो 2021 में सीजीएल में इस तरह से पूछा कब लॉन्च किया था, तो 68 में। और अभी पूछ लिया था उसने इसी साल, मतलब 2023 में कि आ, किस नाम से, हम लोगों ने कल क्वेश्चन देखा था, तो वीट रेवोल्यूशन। तो ये ध्यान रखना कि ये इस रेशियो में होते हैं, सेल्यूलोस, हेमीसेल्यूलोस और लिग्निन इस रेशियो में होते हैं। और ये किस में होते हैं, ये ये होते हैं आपके सेल वॉल, जिसको हम बोलते हैं कोशिका भित्ति। ठीक है, ये होती है कोशिका भित्ति। अब ये क्या होती है कोशिका भित्ति, तो एक्चुअल में ये होता है सेल आपका। पहली बात तो डिस्कस कर लेते हैं, बिकॉज अभी हमने सेल का कुछ भी डिस्कस नहीं किया। तो सेल होता क्या है, तो cell is the basic functional unit of life. जैसे कि हमारा घर बनता है तो उसकी फंक्शनल यूनिट क्या है, ईंटें हैं, बिकॉज ईंटें जोड़ जोड़ के घर बनता है। उसी तरह सेल को जोड़ जोड़ के टिश्यूज़ बनते हैं, टिश्यूज़ को जोड़ जोड़ के बनता है हमारे डिफरेंट ऑर्गन्स, ऑर्गन से पूरा बनता है ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम से बनता है जैसे हम ह्यूमन बींग्स हैं। तो हम लोग सेल से ही बने हुए हैं, तो हमारा जो फंक्शनल यूनिट है वो सेल है। अब इस सेल की अगर बात करें तो डिस्कवरी किसने करी थी वो हमें जानना इंपॉर्टेंट है, ना कि डेफिनेशन। तो डिस्कवरी यानी खोज अगर हम बात करें तो सबसे पहले सिक्सटीन सिक्सटी फाइव, सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक ने करी थी। रॉबर्ट हुक ने, और किसमें, कॉर्क में, ठीक है, एक लकड़ी का टुकड़े में। और ये डेड सेल थी, मरी हुई सेल थी। बट अगर हम बात करें लिविंग सेल की डिस्कवरी कब होती है, तो लगभग नौ साल बाद, यानी कि 1674 में। कौन करता है, एंटनी वॉन लीवेनहॉक। ठीक है, एंटनी वॉन लीवेनहॉक। और ये किस में करते हैं, लीवेनहॉक। और ये डिस्कवरी करते हैं पॉन्ड वाटर में, पॉन्ड वाटर यानी कि जो तालाब का पानी होता है उसमें। फिर अगर हम बात करें सेल थ्योरी कौन देता है, सेल थ्योरी की अगर हम बात करें तो ये देते हैं हमारे शेल्डन एंड स्वान। ठीक है, शेल्डन एंड स्वान कब देते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है। एंड इसमें ही फर्दर एड ऑन करते हैं एक साइंटिस्ट हुए वर्चॉव। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि किसने इसमें एड ऑन किया, तो वर्चॉव ने किया। तो कोई भी आपसे नाम पूछ सकता है, शेल्डन और स्वान भी हो सकता है ऑप्शन में, और वर्चॉव। तो वर्चॉव भी ध्यान रखना किससे एसोसिएटेड है, सेल थ्योरी से एसोसिएटेड है। Now what is this cell wall, तो सेल वॉल होती क्या है, तो जो भी हमारी सेल की आउटर कवरिंग होती है, जो भी इस तरह से मान लो बेंजीन की तरह सेल मैंने ड्रॉ कर दिया, कुछ इसी स्ट्रक्चर का होता है, तो ये जो सबसे आउटर कवरिंग होती है ये या तो सेल मेम्ब्रेन हो सकती है, ये या तो सेल मेम्ब्रेन हो सकती है यानी कि इसको हम कोशिका झिल्ली बोलते हैं, फिर श्लेष्मा झिल्ली बोलते हैं, और या फिर ये हो सकती है सेल वॉल यानी कि कोशिका भित्ति। लेकिन वो डिपेंड किस पे करता है, वो प्लांट सेल है फिर एनिमल सेल है, बिकॉज जो एनिमल सेल होती है यानी कि हम बोल सकते हैं कि जो जंतु की कोशिका होती है, सेल को हिंदी में बोलते हैं कोशिका, तो जो एनिमल सेल होती है उसकी जो आउटर कवरिंग होती है वो सेल मेम्ब्रेन होती है, सेल मेम्ब्रेन, जिसको कि हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नाम से भी जानते हैं। लेकिन जो प्लांट सेल होती है उसकी आउटर कवरिंग सेल वॉल होती है, कोशिका भित्ति होती है। बट दैट डजेंट मीन कि जो प्लांट सेल होती है उसमें सिर्फ सेल वॉल ही होती है, सेल मेम्ब्रेन नहीं होती है, ऐसा नहीं है। सेल मेम्ब्रेन तो सब में होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो सब में होती है, लेकिन जो आपकी प्लांट सेल होती है उसमें सेल वॉल एक्स्ट्रा होती है। अब ध्यान रखना कि सिर्फ प्लांट में ही नहीं सेल वॉल में देखने को मिलेगी, एनिमल सेल में सिर्फ सेल मेम्ब्रेन ही होगी, सेल वॉल नहीं होगी। लेकिन सेल वॉल प्लांट्स में भी होती है। ये सेल वॉल आपकी, ये जो आपका फंगस होता है उसमें भी होती है, ये जो आपका बैक्टीरिया होता है उसमें भी होती है। डिफरेंट चीज़ों में डिफरेंट चीज़ों की बनी होती है। जैसे कि प्लांट्स में मेनली ये जो सेल वॉल होती है सेल्यूलोज की बनी होती है। किसकी? सेल्यूलोज की बनी होती है। फंगस में अगर हम बात करें तो एक कॉम्प्लेक्स शुगर होती है जिसको हम बोलते हैं किटिन, ठीक है, काइटिन। और बैक्टीरिया में अगर हम बात करें तो ये बनी होती है ग्लाइकोकैलिक्स की, सॉरी इट इज़ पेप्टिडोग्लाइकन, ठीक है, पेप्टिडोग्लाइकन। जो ग्लाइकोकैलिक्स है, पेप्टिडोग्लाइकन, जो ग्लाइकोकैलिक्स है ये इसकी आउटर कवरिंग है। तो ध्यान रखना ग्लाइकोकैलिक्स क्या है, इस बैक्टीरियल सेल की एकदम जो आउटर कवरिंग होती है उसको हम बोलते हैं ग्लाइकोकैलिक्स। लेकिन ये बना किसका होता है सेल वॉल? पेप्टिडोग्लाइकन का, जैसे फंगस का काइटिन का बना होता है, सेल वॉल प्लांट्स का सेल्यूलोज का बना होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले, और हाँ, सेल मेम्ब्रेन अगर पूछ ले किसका बना होता है तो ये मेनली प्रोटीन्स एंड लिपिड्स का बना होता है, ध्यान रखना, ठीक है, मेनली प्रोटीन और लिपिड का बना होता है सेल मेम्ब्रेन। अगला क्वेश्चन है sixth, which of the following is not a member of the Arthropoda phylum. निम्नलिखित में से कौन आर्थ्रोपोडा संघ का सदस्य नहीं है? अभी फाइलम क्या होता है? तो 1969 में एक साइंटिस्ट हुए वाइट टेकर, ठीक है, वाइट टेकर, इन्होंने जितने भी प्लांट्स एंड एनिमल्स या फिर छोटे छोटे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है सबको पांच किंगडम्स में बांट दिया। फाइव किंगडम्स में इन्होंने इनको सबको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। ये पांच किंगडम्स कौन से हैं? एक है हमारा मोनेरा, दूसरा है हमारा प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लांटे यानी कि plants, and the last is Animalia, ठीक है, एनिमेलिया। तो ये टोटल पांच किंगडम्स में इन्होंने बांट दिया। अब ये किंगडम क्या होते हैं वो थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो इस तरह से पहले ये आप डोमेन हटा दो, ठीक है, इस तरह से होता है जैसे कि होता है ना कि हमारी अर्थ है, अर्थ में कॉन्टिनेंट है, कॉन्टिनेंट में कंट्रीज़ हैं, कंट्रीज़ में स्टेट्स हैं, स्टेट्स में डिस्ट्रिक्ट हैं, डिस्ट्रिक्ट में सिटीज़ हैं, सिटीज़ में विलेजेस हैं। इस तरह से फर्दर डिवीजन हम करते जाते हैं ऊपर से लेके नीचे तक। तो ऐसे ही किंगडम होता है, किंगडम के अंदर फाइलम होता है, फाइलम के अंदर क्लास होता है, देन ऑर्डर होता है, then family, then genus, then species. कैसे? जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने बोल दिया कि ह्यूमंस, तो ह्यूमंस तो एक पूरी मान लो कैटेगरी हो गई, ठीक है। तो उसके अंदर ह्यूमंस के अंदर भी हम लोग बोल सकते हैं मेल है फीमेल है। मेल में भी मान लेते हैं कि ब्लैक हैं, ब्लैक हैं, वाइट हैं, ब्राउन हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम डिवीजन करते हैं। तो वैसे ही है यहाँ पे, ये जो आपका ऑर्थोपोडा है, ऐसे ही एक ये किंगडम है, ऑर्थोपोडा एक ऐसे समझ लो किंगडम है, उसके अंदर क्या आते हैं, फाइलम आते हैं आपके, ठीक है। उसके अंदर आएंगे आपके फाइलम्स, और वो फाइलम्स की यहाँ पे बात हो रही है कि which of the following is not a member of the Arthropoda phylum, ठीक है। तो सॉरी, आपका जो एनिमेलिया है ये क्या हो गया, किंगडम हो गया, और जो ऑर्थोपोडा है वो एक फाइलम है। बहुत सारे आपके फाइलम होते हैं, हम लोग पढ़ेंगे, जैसे कि एचिनोडर्माटा हो गया, एनालिडा, कॉर्डेट्स, ये सब पढ़ेंगे, लेकिन अभी ये सिर्फ हम फोकस करते हैं ऑर्थोपोडा पे। तो ऑर्थोपोडा की अगर हम बात करें तो इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है कि इनमें ज्वाइंटेड लेग्स होते हैं, यानी कि जुड़े हुए पैर होते हैं। इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो ओपन होता है, that means इनका जो परिसंचरण तंत्र होता है, सर्कुलेटरी जो परिसंचरण तंत्र होता है वो खुला हुआ होता है, that is open circulatory system होता है। And this is the largest phylum. ये जो हमारा ये किंगडम है ना, मोनेरा किंगडम है, प्रोटिस्टा, फंजाया, प्लांटे, एनिमेलिया, तो एनिमेलिया सब, एनिमेलिया किंगडम में सबसे बड़ा फाइलम है ऑर्थोपोडा का, लार्जेस्ट है ये, यानी कि ज़्यादातर आपके सारे जितने भी एनिमल्स हैं उसको ऑर्थोपोडा की कैटेगरी में आते हैं ज़्यादातर अगर हम बात करें। और इसमें अगर हम बात करें, अभी हमने देखा ना किंगडम के अंदर फाइलम, फाइलम के अंदर क्लास, तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ऑर्थोपोडा फाइलम की, तो इसमें जो एक क्लास है जो है इंसेक्ट्स, वो सबसे बड़ा क्लास है। ऑर्थोपोडा फाइलम के अंदर इंसेक्ट सबसे बड़ा क्लास है। लोकस्ट, एक तरह का ये लोकस्ट वो होता है, मतलब वो जो मतलब पेड़ों में जो नहीं फसल खा जाता है, जो एक कीड़ा होता है, उसको लोकस्ट बोलते हैं, ठीक है। बटरफ्लाई, प्रॉन, ये सब जितने हैं आपके, इनमें जॉइंटेड लेग्स देखने को मिलते हैं, बट जो पीला होता है इसमें जॉइंटेड लेग्स वगैरह नहीं होते, ये ऑर्थोपोडा फाइलम से बिलोंग नहीं करता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका आंसर होगा। तो ये चीज़ें अभी के लिए आपको इतना याद रखना है कि Whittaker 1969, five kingdoms, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, और एनिमेलिया हमने एक फाइलम देख लिया, that is arthropoda, और ये देख लिया किस तरह से इसका डिवीजन होता है। इसको याद करने की ट्रिक भी होती है, अगर कभी पूछ ले कैसे, मतलब ऑर्डर अगर कभी पूछ ले ऑर्डर में लगाने के लिए, तो इस तरह से याद करते हैं कि some girls of our class play kabaddi, some girls of our class play kabaddi, domain आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, winters rainfall is cause due to, यानी जो शीत ऋतु में वर्षा होती है वो किस कारणवश होती है। साउथ वेस्ट यानी कि जो आपका दक्षिण पश्चिम मानसून होता है, नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तर पूर्वी मानसून की वजह से, वेस्टर्न यानी डिस्टर्बेंसेज यानी पश्चिमी विक्षोभ की वजह से, या फिर प्री मानसून शावर्स। तो अगर हम इंडिया में रेनफॉल की बात करें सबसे पहले, तो रेनफॉल इंडिया में हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, या फिर हम पहले प्राइमरीली दो कैटेगरी में डिवाइड कर लें। एक जो होती है गर्मियों के टाइम पे, यानी कि जो होती है समर्स में, और एक वो जो होती है आपकी कब, विंटर्स में, ठीक है। एक तो वो जो समर्स में होती है और एक जो विंटर्स में होती है। तो समर्स की अगर हम बात करें तो इसको भी हम कैटेगराइज कैटेगराइज कर सकते हैं। कैसे? एक तो हमारे समर्स में प्री मानसून शावर्स आते हैं, जिसको कि हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है, बस आप ये समझ लीजिए प्री मानसून शावर्स यानी मानसून आने से पहले। देन आता है हमारा मानसून। अब मानसून क्या होता है? मानसून है जो साउथ वेस्ट मानसून होता है, यानी कि जो दक्षिण पश्चिम डायरेक्शन से, ये इंडिया है, यहाँ से जो विंड्स आती हैं, यहाँ का पानी लेके आती हैं, उसको हम बोलते हैं साउथ वेस्ट मानसून, क्योंकि ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन से आ रही हैं। तो साउथ वेस्ट मानसून जो है सबसे पहले कहाँ पे हिट करता है? यहाँ पे। मैं आपको थोड़ा सा चलिए अभी के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं, ठीक है, कि मानसून साउथ वेस्ट डायरेक्शन से आता है और ये गर्मियों के टाइम पे, यानी कि अगर मैं बात करूँ जून के टाइम में इंडिया में एंटर करता है और पूरे अगर इंडिया में बात करूँ तो मिड अगस्त तक पूरे इंडिया में फैल जाता है। विंटर्स में अगर हम बात करें तो विंटर्स में भी इसको हम दो कैटेगराइज दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। विंटर्स में रेनफॉल एक तो इस वाले एरिया में होती है, इसको हम बोलते हैं कोरोमंडल कोस्ट, ठीक है। ये जो कोरोमंडल कोस्ट है ये एक तो यहाँ पे रेनफॉल होती है और एक जो रेनफॉल होती है इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट में। अभी अगर मैं बात करूँ प्रेजेंट टाइम में तो इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट में बारिश हो रही कि नहीं हो रही, जैसे कि दिल्ली, कानपुर, लखनऊ, यहाँ पे सब बारिश हो रही है ना। तो इसका जो कारण है वो है वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस, पश्चिमी विक्षोभ। अभी ये है क्या, इसको मैं समझाता हूँ। तो विंटर्स में रेनफॉल एक तो कोरोमंडल कोस्ट में हो रही है, ठीक है, वो किसकी वजह से होती है? वो होती है नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से, ध्यान रखना। जो ये कोरोमंडल कोस्ट में हो रही है नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से, जिसको कि हम रिट्रीटिंग मानसून या फिर लौटता हुआ मानसून भी बोलते हैं। रिट्रीटिंग मानसून क्या होता है? तो जैसे ही हमारा इंडिया है, ठीक है, अब अक्टूबर के टाइम पे होता क्या है कि यहाँ से मानसून जाने लगता है, उसके भी रीजंस होते हैं डिफरेंट, क्योंकि प्रेशर सिस्टम्स डेवलप होते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे होता है आपका हाई प्रेशर डेवलप हो जाता है और यहाँ पे लो प्रेशर रिलेटिव, तो यहाँ से विंड्स इस तरह से चलती हैं, इस तरह से विंड्स चलना स्टार्ट करती हैं। बिकॉज ये नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से चल रही हैं तो इस मानसून को हम बोल देते हैं नॉर्थ ईस्ट मानसून, और बिकॉज मानसून यहाँ से लौट रहा है तो इसको रिट्रीटिंग मानसून या फिर लौटता हुआ मानसून बोलते हैं। अब ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस की हम बात कर रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन है ये कि जो विंटर्स में रेनफॉल होती है वो किसकी वजह से होती है। क्वेश्चन को थोड़ा सा और स्पेसिफाई करना चाहिए था, लेकिन अगर मान लेते हैं कि अगर क्वेश्चन स्पेसिफाई नहीं करता है कि भाई विंटर्स में रेनफॉल कहाँ की बात कर रहा है, कोरोमंडल कोस्ट की या फिर नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया की, तो आपको यही मानना है कि नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया की ही बात कर रहा है। तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज जिनको हम पश्चिमी विक्षोभ बोलते हैं, ये हैं क्या? तो एक्चुअल में मेडिटेरानियन सी पड़ता है, भूमध्य सागर पड़ता है, लोकेशन अगर आपको नहीं पता तो देखिएगा मैप पे। तो ये जो मेडिटेरानियन सी है, भूमध्य सागर है, यहाँ पे कुछ डिस्टर्बेंसेस क्रिएट होते हैं जिसकी वजह से यहाँ पे क्लाउड का फॉर्मेशन होता है। और ये जो क्लाउड हैं इनको लेके आती हैं बहुत तेज स्पीड से ब्लो करने वाली जेट स्ट्रीम्स, जिनको कि हम हिंदी में जेट धाराएं बोलते हैं। ये जो जेट स्ट्रीम्स हैं अपर ट्रोपोस्फियर में ब्लो होती हैं, ऊपरी जो क्षोभ मंडल है हमारा उसमें ये ब्लो होती हैं, और ये इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट में ये जेट स्ट्रीम्स इनको लेके आती हैं, जिसकी वजह से रेनफॉल होती है। और ये जो रेनफॉल है, जो हमारे different cropping patterns, cropping seasons होते हैं, रबी, खरीफ, जैद, उसमें से जो रबी वाला होता है उसको ये बहुत बेनिफिट करती हैं। इसमें कौन कौन सी आती है अगर मैं बात करूँ, जैसे कि वीट, गेहूँ की फसल अभी उग रही है, ठीक है, उसको बहुत फ़ायदा करता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि रबी की जो फसल है उसको कौन फ़ायदा पहुँचाता है, विंटर्स की जो रेनफॉल है due to the western disturbances.
Shri Narayan Guru considered the differences based on caste and religion as meaningless and advocated the principle of one caste, one religion and one God for all. He belonged to which of the following organizations? किस ऑर्गेनाइजेशन से बिलोंग करते थे श्री नारायण गुरु, जिनका नाम है, ठीक है। तो अगर इनकी बात करें तो ये डिप्रेस क्लासेस के लिए साउथ इंडिया में वर्क करते थे। जैसे कि अगर हम अंबेडकर जी को नॉर्थ इंडिया में जानते हैं, वैसे ही साउथ इंडिया में श्री नारायण गुरु हैं। और भी कुछ लोग हैं, लेकिन ये काफ़ी एक मेजर पर्सनैलिटी हैं जो जुड़े हुए थे एस एन डी पी मूवमेंट से, जिसको हम बोलते हैं श्री नारायण धर्म परिपालन योगम, ऑप्शन नंबर सेकंड, जिन्होंने बात कही one caste one religion and one God की। अगर हम बात करें ब्रह्मो समाज की, तो ये 1828 में, 1828 में राजा राम मोहन रॉय स्टार्ट करते हैं। और आर्य समाज की अगर बात करें तो 1875, 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती इसको स्टार्ट करते हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती। अब इनमें से हम किसी एक को उठा के किसको चूज़ कर लें बताइए। चलिए पहले हम और ब्रह्मो समाज को चूज़ कर लेते हैं और इसके रिगार्डिंग हम सारी चीज़ें देख लेते हैं, फिर हम लोग आगे नहीं देखेंगे इसके रिगार्डिंग चीज़ें, सिर्फ हम लोग ओरली रिवाइज करेंगे। तो सबसे पहले 1814 में, 1814 में या फिर 1800 कहीं कहीं 15 लिखा होता है, ये आत्मीय सभा करके बनाते हैं राजा राम मोहन रॉय, और इसको कि हम प्रिकर्सर ऑफ ब्रह्मो समाज बोलते हैं। प्रिकर्सर ऑफ ब्रह्मो समाज का मतलब है कि ब्रह्मो समाज से बनने वाला पहले बन से पहले बनने वाला ऑर्गेनाइजेशन, ये था आपका आत्मीय सभा। देन 1828, 1828 में बनता है ब्रह्मो सभा, जिसका बाद में नाम चल के हो जाता है ब्रह्मो समाज। और ये ब्रह्मो समाज से 1839 में, 1839 के टाइम पे एक तत्वबोधिनी सभा बनती है। ये राजा राममोहन रॉय नहीं बनाते हैं, तत्वबोधिनी सभा। और ये तत्वबोधिनी सभा है, ये बोधिनी सभा का, और बाद में इसको कर देते हैं मर्ज इस ब्रह्मो सभा के साथ। और ध्यान रखना इन्होंने एक पत्रिका भी निकाली, तत्वबोधिनी पत्रिका, मर्ज कर देते हैं। उसके बाद ध्यान रखना इसमें केशव चंद्र सेन की एंट्री होती है। तो केशव चंद्र सेन की जो एंट्री है वो यही करवाते हैं रविंद्रनाथ टैगोर, लेकिन बाद में इनके डिफरेंसेस हो जाते हैं किसके साथ, केशव चंद्र सेन और रविंद्रनाथ टैगोर जी के बीच में डिफरेंसेस अराइज हो जाते हैं, जिसकी वजह से केशव चंद्र सेन निक-, अपना निकाल लेते हैं ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया और रविंद्रनाथ टैगोर निकाल लेते हैं आदि ब्रह्मो समाज। तो ध्यान रखना है डिवीजन किस वजह से हुआ कि मतलब एक तरह से ये बोल रहे थे कि कॉस्मोपॉलिटन या फिर कॉस्मोपॉलिटाइज करिए इसको ब्रह्मो समाज को, यानी कि सभी धर्मों के लिए हर जगह इसको फैला दीजिए, लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर इसको लिमिटेड रखना चाहते थे। ऑलराइट, बात अगर करें राजा राम मोहन रॉय की, तो ध्यान रखना राजा का जो टाइटल है इनको वो अकबर सेकंड ने दिया था, अकबर द्वितीय ने। इनको हम सती प्रथा को अबॉलिश करने के लिए जानते हैं, ये अबॉलिश सती प्रथा। वैसे इन्होंने क्या अबॉलिश किया, मतलब इनके एफर्ट्स थे जिसकी वजह से सती प्रथा अबॉलिश हुआ। किसके टाइम पे, विलियम बेंटिक के टाइम पे, जो इंडिया का पहला गवर्नर जनरल था। He was the first governor general of India, जिसके टाइम पे सती प्रथा हटी 1829 में। एंड राजा राम मोहन राय ने कुछ न्यूज़पेपर्स या फिर कुछ इन्होंने बुक्स भी लिखी, जैसे कि अगर हम बात करें संवाद कौमुदी, ठीक है, संवाद कौमुदी, Precepts of Jesus, Precepts of Jesus, Gift to Monotheism, ठीक है, गिफ्ट टू मोनोथिज्म एंड एक अखबार जिसका नाम था मिरातुल अखबार, ठीक है, मिरात उल अखबार, ठीक है। तो ये राजा राममोहन ने और इनको अपोज करने के लिए, ब्रह्मो समाज का अपोज करने के लिए एक ऑर्थोडॉक्स एक ऑर्गेनाइजेशन बना जिसको हम बोलते हैं धर्म सभा, ठीक है। धर्म सभा किसने बनाई थी? धर्म सभा बनाई थी एटीन थर्टीज़ के टाइम पे ही राधाकांत देव ने। किस लिए बस बनाई थी? इसका ब्रह्मो समाज का अपोज करने के लिए राधाकांत देव ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number ninth, which Peshwa sign the treaty of Bassein with the East India Company? किस पेशवा ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ बसैन की संधि पर हस्ताक्षर किए? रघुनाथ राव और नारायण राव, बाजीराव दी सेकंड या फिर माधव राव, कौन थे ये? तो ट्रीटी ऑफ बसैन की यहाँ पे बात हो रही है, सही आंसर होगा option number third Bajirao the second, जो कि 1802 में साइन होती है, 1802 में ट्रीटी साइन होती है। रघुनाथ राव के साथ ब्रिटिशर्स 1775 में, 1775 में ट्रीटी ऑफ सूरत साइन करते हैं, ठीक है, सूरत की संधि साइन होती है रघुनाथ राव के की वजह के बाद के साथ। और उसके बाद ही एक्चुअल में फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर भी स्टार्ट होता है 1775 में ही, यानी कि पहला आंग्ल मराठा जो युद्ध है वो स्टार्ट होता है 1775 में और चलता है 1782 तक। और इसके एंड में होती है ट्रीटी ऑफ सालबाई। तो ध्यान रखना ट्रीटी ऑफ सालबाई हुई थी किसके बाद? फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर के बाद, ठीक है, treaty of Salbai. And third Anglo जो मराठा वॉर हुआ था, third Anglo Maratha war, Maratha युद्ध, इसके बाद एक तरह से पूरा मराठा एम्पायर पूरी तरह से डिमिनिश कर गया था। 1818 में, सन 1818 में जो लास्ट पेशवा हुए, ठीक है, उनको जो कि हमारे थे बाजीराव दी सेकेंड, यही, ठीक है, बाजीराव दी सेकेंड, इनको डिपोर्ट कर दिया गया कहाँ पे? बिठूर कानपुर में। और इन्हीं के अडॉप्टेड सन थे नाना साहेब, जिन्होंने 1857 के रिवोल्ट में हिस्सा लिया। प्लस ये जी, ये भी आपको पता होना चाहिए कि मराठास ने और कौन कौन से युद्ध लड़े, तो मराठास ने थर्ड बैटल ऑफ पानीपत भी लड़ा, ठीक है, third battle of Panipat, Panipat का तीसरा युद्ध लड़ा गया कब? ये लड़ा गया 1761 में, 1761 में। किसके बीच में? Maratha forces versus Afghan forces, जिसको कि लीड कर रहा था अहमद शाह अब्दाली, और इसमें अफगान फोर्सेस की जीत होती है, बट एक्चुअल में ये भी कोई पावर सेटअप कर नहीं पाता, ज़्यादा हमें डीप में नहीं जाना है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई ना। What is this Peshwa? Peshwa का मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पेशवा, पेशवा का मतलब होता है मराठा में जो प्राइम मिनिस्टर होता था वो उसको पेशवा बोलते थे। जो पहले हमारे पेशवा हुए उनका नाम था बालाजी विश्वनाथ, और इन्हीं बालाजी विश्वनाथ के बेटे थे बालाजी विश्वनाथ। और इन्हीं बालाजी विश्वनाथ के बेटे थे बाजीराव दी फर्स्ट, सेकंड नहीं, सेकंड तो बहुत बाद में आते हैं, द फर्स्ट, जिन पे बाजीराव मस्तानी मूवी भी बनी हुई है, ठीक है। तो बालाजी विश्वनाथ पहले पेशवा थे मराठा किंगडम में। आगे बढ़ते हैं question number tenth, which of the following is not an, और, और एक और ट्रीटी, चलो मैं आपको होमवर्क देता हूँ, ट्रीटी ऑफ पुरंदर, ठीक है। ट्रीटी ऑफ पुरंदर जो है ये छत्रपति शिवाजी ने साइन करी थी जयसिंह के साथ, ठीक है। ये छत्रपति शिवाजी ने साइन करी थी जयसिंह के साथ। ये कब करी थी ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। चलो मैं बता देता हूँ, नहीं तो अभी क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा नहीं है, ठीक है, इसलिए हम पहले भी मैं बता देता हूँ, फिर बाद में मैं आपसे खूब ढेर सारे क्वेश्चन पूछूंगा। 1665 में ट्रीटी साइन होती है 1665 में, और इसी के बाद जो है आपको पता होगा कि बल बुलाता है औरंगज़ेब, ठीक है, और राजा जय सिंह अश्योरेंस देते हैं कि चलो औ-, औरंगज़ेब से मिलने चलो आगरा फोर्ट में, आगरा किले में, और कुछ भी नहीं होगा, बात करते हैं। तो एक्चुअली माना जाता है कि उसने माना क्या था, जो कि एक्चुअल में रियलिटी है कि औरंगज़ेब ने शिवाजी को कैप्चर करवा लिया था ट्रेचरसली, धोखे से, बट शिवाजी 1674 में बच निकलते हैं और ख़ुद को इंडिपेंडेंट घोषित करते हैं, छत्रपति का जो टाइटल है वो लेते हैं। Which of the following is not an alkaline earth metal, निम्नलिखित में से कौन सी क्षारीय पृथ्वी धातु नहीं है? एन ए जो कि हमारा क्या है, सोडियम है, एम जी यानी कि जो मैग्नीशियम है, सी ए कैल्शियम और बी बेरिलियम। आ चुका हूँ, ये हमारी पीरियोडिक टेबल थी जिसमें कि 18 ग्रुप यानी कि 18 समूह थे और 7 पीरियड्स थे, ठीक है। और उसमें से ये पहला ग्रुप है हमारा जिसको हम अल्कली मेटल बोलते हैं, सेकंड ग्रुप है जिसको अल्कलाइन अर्थ मेटल बोलते हैं, ये है, ये हमारा चैल्कोजेंस जिसको हम बोलते हैं, ये हेलोजेंस है, और ये हमारी नोबल गैसेज जिनको हम इनर्ट गैसेज या फिर जीरोथ ग्रुप भी बोलते हैं इसको हम, जहाँ पे इनर्ट गैसेज है हमने इस तरह से याद किया था कि हेमा, नेहा और करीना जी-, जीती रहना, इस तरह से ऑर्डर याद किया था। चलो इनको भी याद कर लेते हैं। किस तरह से याद करेंगे, जैसे second group, uh, alkaline earth metal की बात हो रही है तो बेटा मांगे कार स्कूटर बाप रोए, तो बी से बेरिलियम है, एम जी से आपका मैग-, अ, मैग्नीशियम है, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम और रेडियम। अगर हम यहाँ पे बात करें तो इस तरह याद कर सकते हैं, हलीना, हेलीना कब्र से फरार, इस तरह से हलीना कब्र से फरार। तो ये हाइड्रोजन हो गया, लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, रुबिडियम हो गया, सीजियम हो गया, फ्रांशियम हो गया। अब लिथियम से आपको याद आना चाहिए कि लिथियम को हम वाइट गोल्ड के नाम से भी जानते हैं, और इंडिया ने अभी अर्जेंटीना में 5 जो लिथियम के ब्लॉक्स हैं उनको एक तरह से ऑथराइज़ किया है, फिर उनको एक तरह से, अ, अपने उसमें लिया है अथॉरिटी में, और उसमें इंडिया जो है माइनिंग कर सकती है, ठीक है, एक तरह से एक्वायर किए हैं उन 5 जो लिथियम ब्लॉक्स हैं जहाँ जो कहाँ पे, अर्जेंटीना में, ठीक है। तो ये चीज़ पता होनी चाहिए आपको। बाकी आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। Mangrove forest of West Bengal are also called as, Paschim Bengal के जो मैनग्रोव वन है उनको किस नाम से भी जाना जाता है, सुंदरबन, शीशम, शोलाज या फिर सही। तो शोलाज की अगर बात करें तो जो साउथ इंडिया के यानी कि वेस्टर्न घाट यानी पश्चिमी घाट के वेस्टर्न घाट्स के जो फॉरेस्ट हैं, फिर जो टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं, वेस्टर्न घाट्स के जो टेम्परेट ग्रासलैंड आपको देखने को मिलेंगे उनको हम बोलते हैं शोला, ठीक है। इसका सही आंसर होगा सुंदरबन। तो अगर हम बात करें यहाँ पे, हम लोगों ने डिस्कस भी किया था कि इस तरह से हमारी गंगा नदी आती है, ठीक है, जिसको कि हम बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानते हैं, ब्रह्मपुत्रा नदी आती है जिसको कि हम बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानते हैं, और ये दोनों मिल के बना लेती हैं क्या, ये मिल के बना लेती हैं मेघना। और यहाँ पे बनता है वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा जिसको कि हम बोलते हैं सुंदरबन डेल्टा। अब इसको हम सुंदरबन डेल्टा क्यों बोलते हैं? बिकॉज यहाँ पे जो डेल्टा बनता है और यहाँ पे जो मैनग्रोव फॉरेस्ट क्रिएट होते हैं, यानी कि जो मैनग्रोव फॉरेस्ट हैं उसमें से सबसे जो हमें ज़्यादा ट्रीज़ देखने को मिलते हैं वो है सुंदरी ट्रीज़, ठीक है। ये जो सुंदरी के वृक्ष हैं इसी वजह से इस डेल्टा का नाम पड़ता है सुंदरबन डेल्टा, ठीक है, जिनको हम सुंदरबन फॉरेस्ट के नाम से जानते हैं। और मैनग्रोव फॉरेस्ट जो हमें दलदली क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं, जो हमें कोस्ट में देखने को मिलते हैं, जो हमें तट में देखने को मिलते हैं, उनको हम बोलते हैं मैनग्रोव फॉरेस्ट, ठीक है। इंडिया में सबसे ज़्यादा जो मैनग्रोव फॉरेस्ट हैं वो वेस्ट बंगाल में देखने को मिलते हैं, पश्चिम बंगाल में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और फॉरेस्ट की अगर हम बात करें तो इंडिया में जो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट हैं वो है ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट, जिनको हम बोलते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। इंडिया का रफली फोर्टी परसेंट से भी ज़्यादा एरिया कवर करते हैं ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट, जिनको कि हम इंडिया में सब इंडिया का सबसे ज़्यादा पार्ट कवर करते हैं, एरिया कवर करते हैं, एंड इनको हम मानसून फॉरेस्ट के नाम से भी जानते हैं। These are also known as monsoon forests. आगे बढ़ते हैं, यानी कि जो भी हमारा ये पूरा पेनिनसुलर ये प्लेटू वाला पार्ट है, यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं deciduous forest. Which article of the Indian constitution mentions about advisory jurisdiction of Supreme Court? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के सलाहकार क्षेत्राधिकार का उल्लेख है? 131, 124, 143 या फिर 129। तो जो अनुच्छेद 124 है, पहली बात तो सर्वोच्च न्यायालय की बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की, तो पार्ट नंबर फाइव ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में आता है और आर्टिकल नंबर 124 से लेके 147 के बीच में इसके बारे में दिया हुआ है। तो ये जो पूरा रेंज है ना, ये आपको हेल्प करता है ऑप्शन एलिमिनेशन में जो आपको पता होता है। वैसे तो यहाँ पे सब उसी रेंज में है, ठीक है, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा क्वेश्चन होता है कि सुप्रीम कोर्ट के बारे में क्वेश्चन होता है और वो मतलब इस रेंज में वो आर्टिकल नहीं दिया होता है, तो आप एलिमिनेट कर सकते हैं। 124 तो बोलता है there shall be a Supreme Court in India, यानी कि भारत में एक सर्वोच्च न्यायालय होना चाहिए, उसके एस्टैब्लिशमेंट की बात करता है। हमने पहले भी देखा था कि कोई भी शुरुआती आर्टिकल उस पर्टिकुलर चीज़ के एस्टैब्लिशमेंट की बात करता है। जैसे आर्टिकल फिफ्टी बोल फिफ्टी टू से हमारे प्रेसिडेंट के बारे में स्टार्ट होता है, तो वो बोलता है there shall be a president of India, है ना। 131 की अगर बात करें तो इसमें ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के बारे में दिया हुआ। अब ये ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन क्या है, जुरिस्डिक्शन क्या है, क्षेत्राधिकार, यानी कि उसका क्षेत्राधिकार क्या है, कहाँ कहाँ वो न्याय सुना सकता है। और ओरिजिनल का मतलब ये होता है, ध्यान रखना पॉलिटी में, <coughs> कि आप पहले इंस्टेंस पे, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया कि डाइवोर्स के मामले में हमारा ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है, तो इसका मतलब है अगर किसी का कुछ डाइवोर्स वगैरह हुआ तो वो सीधे सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। ज़रूरी नहीं कि वो पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाए, फिर हाई कोर्ट में जाए, देन वहाँ पे जाए, क्योंकि यही हमें प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ता है। हमें पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाना होता है, देन हाई कोर्ट में, वहाँ से ना सुनवाई हुई तो सुप्रीम कोर्ट में जाना होता है, इस तरह से।
लेकिन इसमें है कि आप डायरेक्टली जा सकते हैं। और ये ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट का किस मैटर्स में है, तो ये यूजुअली सेंटर और स्टेट्स के जो झगड़े होते हैं, यानी कि केंद्र और राज्यों के जो झगड़े हो गए या फिर जो राज्यों के आपस में जो झगड़े हो गए, उस मैटर में ये है हमारा ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन, ठीक है। और ये original jurisdiction exclusive in nature भी है सुप्रीम कोर्ट का। एक्सक्लूसिव का मतलब ये है कि सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही इस मैटर से डील कर सकती है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें आर्टिकल नंबर 129, तो ये बोलता है Supreme Court is a court of record. Supreme Court is a court of record का मतलब क्या है कि कोई भी सुप्रीम कोर्ट कोई भी चीज़ कहता है तो उसको एज अ रिकॉर्ड रिकॉर्ड उसको मेंटेन किया जाएगा। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने आज भी हम कोर्ट करते कहते रहते करते रहते हैं कि केशवानंदा भारती केस में ये कहा था, एस आर बोमाई केस में ये कहा था, मिनर्वा मिल केस में ये कहा था। क्यों? क्योंकि जो कह दिया वो पत्थर की लकीर हो गई, लेकिन पत्थर की लकीर हो गई डजेंट मैन उसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट अपने डिसीजन को अपने उसको रिव्यू कर सकता है, अगर उसने पहले कुछ बोला तो उसको बदल सकता है, लेकिन उसको एज अ रिकॉर्ड रखा जाएगा और उसी चीज़ को यूज़ किया जाएगा फर्दर आने वाले केसेस में। तो ये चीज़ पता होनी चाहिए। और इसका सही आंसर हो जाएगा एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन का आर्टिकल नंबर 143। इसका मतलब होता है सलाहकारी क्षेत्राधिकार। अब ये जो एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन है ये क्या है? ये वो है कि भाई प्रेसिडेंट जो होता है, राष्ट्रपति जो होता है हमारे देश का, वो सुप्रीम कोर्ट के पास जाता है कि हमें एडवाइस दे दो दो मैटर्स पे। वो लिख नहीं रहा हूँ आपके लिए उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, वो दो मैटर हैं, any matter arising out of pre constitution treaty, यानी संविधान में पहले कुछ लिखा गया था, कुछ हुआ था, उसको लेके कुछ विवाद है, या फिर any matter of public importance, कोई अभी एकदम पब्लिक इंपॉर्टेंस का मसला आ गया तो उसमें सुप्रीम कोर्ट की एडवाइस वो ले सकता है। जो भी सुप्रीम कोर्ट एडवाइस देगा वो प्रेसिडेंट पे बाइंडिंग नहीं है, not binding, बाध्य नहीं है। हमेशा ये चीज़ मैं आपको बार बार बताता हूँ कि अगर कभी भी आपको ये चीज़ लगे कि भाई स्टेटमेंट में दिया हुआ है बाइंडिंग है नहीं, आपको नहीं पता कि है कि नहीं है, तो आप यही मानिए कि वो नहीं होगी बाइंडिंग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following is the author of the novel Tamas? Tamas जो उपन्यास है उसके लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई हैं, मोहन राकेश हैं, राही मासूम रज़ा हैं या फिर भीष्म साहनी हैं। तो इसके ऑथर हैं भीष्म साहनी, ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका क्वेश्चन का सही आंसर होगा। इनके कुछ और अगर नॉवेल्स की बात करें तो है जैसे झरोखे, कादियान, बसंती, ठीक है, कुंटो, ये सब इनके क्या हैं, इनकी कुछ और नॉवेल्स के नाम हैं अलॉन्ग विथ तमस। अगला क्वेश्चन है, Gugga Naumi the festival celebrated in Haryana और some parts of Punjab, Rajasthan, UP and Himachal Pradesh is dash, मतलब dash is known as the festival of. तो किस चीज़ का फेस्टिवल होता है? Camel worshipping, cow worshipping, snake worshipping या फिर आउल वर्शिपिंग। तो यहाँ पे अगर हम सही आंसर की बात करें तो it would be snake worshipping. यहाँ पे जो सांप होते हैं उनकी पूजा होती है गुग्गा नवमी फेस्टिवल में। और स्नेक एक हमारा डांस भी होता है राजस्थान में और उसको हम बोलते हैं कलबेलिया डांस। एक्चुअल में <coughs> ये जो कलबेलिया डांस है इसको कलबेलिया ट्राइब है वो परफॉर्म करती है और कलबेलिया ट्राइब को हम स्नेक ट्राइब के नाम से बोलते हैं या फिर इनको सपेरा के नाम से जानते हैं। और इसी से हमारे एक बहुत ही फेमस इसके एक्सपोनेंट भी हैं गुलाबो सपेरा का नाम आप याद रखिएगा, गुलाबो सपेरा, ठीक है, जो कि कलबेलिया से एसोसिएटेड है। और ये कहाँ से है कलबेलिया आपका? राजस्थान से। आगे बढ़ते हैं, fifteenth, Plant cells differ from animal cells in having an additional layer around the cell membrane termed as, यानी पादप कोशिकाएं प-, पशु कोशिकाओं से इस मायने में भिन्न होती हैं कि कोशिका झिल्ली के चारों ओर एक अतिरिक्त परत होती है जिसे हम कोशिका झिल्ली कहा जाता है। यानी कि अभी मैंने आपको बताया था प्लांट सेल में भी सेल मेम्ब्रेन होगी, एनिमल सेल में भी सेल मेम्ब्रेन होगी, लेकिन प्लांट सेल में आपको एक एक्स्ट्रा कवरिंग देखने को मिलेगी, उसको हम बोलते हैं सेल वॉल, कोशिका भित्ति, ठीक है। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है आपका सेल का स्ट्रक्चर। तो ये सेल के स्ट्रक्चर में हमें सेल वॉल देखने को नहीं मिल रही है, कोशिका भित्ति नहीं है, इसमें सिर्फ सेल मेम्ब्रेन है जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, यानी कि ये एनिमल सेल होगी, ठीक है। प्लांट सेल में सेल वॉल होती है, देखा था किसकी बनी होती है, सेल्यूलोज की बनी होती है। फंगस में आपकी केट-, केटिन की बनी होती है जो कि कॉम्प्लेक्स शुगर होता है। बैक्टीरिया में अगर बात करें पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है और आउटर कवरिंग ग्ला-, ग्लाइकोकैलिक्स होती है। ये जो यहाँ पे दिया हुआ है ये सब इसके और-, ऑर्गेनल्स हैं। ऑर्गेनल्स मतलब सेल जो होता है हमारा, सेल के अंदर उसका ऐसे समझ लो सेल को एक घर से कंपेयर कर लो, एक हाउस से कंपेयर कर लो। तो सेल जब आप उस घर में सबसे पहले घुसते हो तो सेल मेम्ब्रेन सबसे पहले आपको देखने को मिलता है, ठीक है, ऐसे रिलेट कर सकते हो। Then इसके अंदर एक, अ, पानी भरा हुआ है, ऐसे समझ लो इस सेल के अंदर खूब पानी भरा हुआ है, it is like a swimming pool, और इस स्विमिंग पूल में बहुत सारी चीज़ें तैर रही हैं। और ये जो पानी है उसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म। ये साइटोप्लाज्म क्या है, जो सेल मेम्ब्रेन और यहाँ पे आपको न्यूक्लियस देखने को मिलेगा। इस nuclear membrane, nucleus, nuclear, nucleus की केंद्रक की जो बाहरी परत होती है उसको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। इस न्यूक्लियस की डिस्कवरी करी थी रॉबर्ट ब्राउन ने, ठीक है, रॉबर्ट ब्राउन ने इसकी डिस्कवरी करी थी। तो ये जो साइटोप्लाज्म है जो कि एक जेली लाइक फ्लूइड मैट्रिक्स है, ये भरा हुआ है बीच में, और इसके बीच में यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट ऑर्गेनल्स है, सेल के ऑर्गेनल्स जो डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं। न्यूक्लियस की अगर बात करें तो इसको ब्रेन ऑफ सेल के नाम से जानते हैं, कोशिका का एक तरह से मस्तिष्क के नाम से जानते हैं, बिकॉज ये सबके साथ कोऑर्डिनेशन एक तरह से बिठाता है। माइटोकॉन्ड्रिया की अगर बात करें तो इसको हम power house of the cell भी बोलते हैं, पावर हाउस ऑफ सेल, क्योंकि ये एनर्जी जनरेट करने का काम करता है। इसमें अगर आप ध्यान से देखें, ये जो आप यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया ऑरेंज कलर का देख पा रहे हैं, इसमें एक आ, आ, ये इनर कवरिंग है और एक बाहरी कवरिंग है। तो इसकी जो इनर मेम्ब्रेन है वो एनर्जी, वो एटीपी का फॉर्मेशन करती है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट का, जिससे कि एनर्जी जनरेट होती है। बाहर वाली पोरस होती है। क्लियर। फिर अगर हम बात करें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडो, जिसको कि हम बोलते हैं अंतर्द्रविका झिल्ली, ये इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के एक तरह से दो बेटे हैं, एक तो है रफ वाला, ठीक है, जिस जो थोड़ा खुरदुरा है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और एक है इसका पार्ट स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये रफ है, रफ छोटे छोटे डॉट्स यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, छोटे छोटे डॉट्स हैं आपके राइबोसोम के, और इसी की वजह से ये जो है रफ है। और इस राइबोसोम जो है ये आपका करता है प्रोटीन सिंथेसिस। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि अगर पूछ लेता है कि प्रोटीन कौन बनाता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, तो हम बोलते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। स्मूथ वाला क्या बनाता है, ये फैट्स का सिंथेसिस करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्मूथ है, यहाँ पे आपको डॉट नहीं देखने को मिल रहे होंगे, ठीक है।
और जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये ट्रांसपोर्ट करने का ओवरऑल काम करता है। भाई रफ तो करता है प्रोटीन का सिंथेसिस, स्मूथ करता है फैट का, और ये जो भी राइबोसोम प्रोटीन बनाएगा और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम फैट बनाएगा उसको ट्रांसपोर्ट करता है और उसको स्टोर करने का काम करता है। स्टोरेज और डिस्पैचिंग का काम है किसका? स्टोरेज एंड डिस्पैच का काम है गोल्गी अपरेटस का। इसी वजह से इसको हम पोस्ट ऑफिस ऑफ सेल भी बोल देते हैं, पोस्ट ऑफिस ऑफ सेल बोलते हैं इसको। ऐसे ही हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है लाइसोसोम। लाइसोसोम क्या होता है? इसमें एक फ्लूइड मैट्रिक्स भरा होता है लाइसोसोम में, ठीक है। और लाइसोसोम की खासियत ये होती है कि इसमें जो मैट्रिक्स होता है वो उसको हम बोलते हैं हाइड्रोलिटिक एंजाइम। ये जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम है जिसके अंदर भरा होता है, इसका फॉर्मेशन होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर, आर ई आर के अंदर, ठीक है। और ये फट जाता है जब लाइसोसोम कब फटता है? जब इसको लगा कि कोई भी सेल ऑर्गेनल अच्छे से परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है अपनी, तो फट जाएगा और पूरे सेल को मार डालता है इसको फैला के। और इसी को हम बोलते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं suicide bag of the cell, क्योंकि ये पूरी सेल को, पूरी सेल को मार डालता है और खुद भी मर जाता है। तो इसीलिए लाइसोसोम को हम बोलते हैं suicide bag of the cell. Vacuole की अगर बात करें तो वैक्यूल आई थिंक यहाँ पे नहीं दिखाया गया है। तो वैक्यूल एक तरह से सेल को रिजिडिटी और टर्जिडिटी प्रोवाइड करता है। सेल को रिजिडिटी, एक, एक सेकेंड इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। ये सेल को रिजिडिटी और टर्जिडिटी प्रोवाइड करने का काम करता है। तो यहाँ पे आज हम लोग पूरा ऑलमोस्ट ज़्यादातर सारी चीज़ें सेल की देख लेंगे, और भी कुछ चीज़ें हैं लेकिन वो फिर आगे के लेक्चर्स में देखेंगे। तो रिजिडिटी और टर्जिडिटी प्रोवाइड करता है। वैक्यूल जो है प्लांट सेल में बहुत बड़ा होता है। प्लांट सेल में रफली आप ये मान के चलो ninety, eighty to ninety percent of cell का वॉल्यूम ऑक्यूपाई करके रखता है ये। लेकिन एनिमल सेल में तो बहुत छोटा होगा, मतलब ऐसा नहीं कि एब्सेंट होता है, वो जब ज़रूरत होती है तो एनिमल सेल में आ जाता है, ये बस ध्यान रखना है। और क्लोरोप्लास्ट अभी नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, नहीं तो फिर बहुत फालतू में बहुत ज़्यादा ही बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट हम पढ़ेंगे जब प्लांट सेल के बारे में ये प्लास्टिड से कोई क्वेश्चन आएगा तो वहाँ पे पढ़ेंगे क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, ये सारी चीज़ें। तो अभी के लिए सिर्फ इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। Endoplasmic reticulum, lysosome, Golgi apparatus, nucleus, cytoplasm और सेल मेम्ब्रेन, अभी के लिए सिर्फ इतनी चीज़ें याद रखनी है। Who wrote the book if God was a banker? If God was a banker पुस्तक किसने लिखी थी, र-, किसने लिखी है? तो ये लिखी है रवि सुब्रमण्यन ने, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अमिताभ घोष की अगर बात करें तो उन्होंने लिखी है sea of poppies, sea of poppies, the hungry tide, ठीक है, hungry tide, river of smoke, ठीक है, रिवर ऑफ स्मोक जो किताब है वो इन्होंने लिखी है। बात अगर करें हम झुम्पा लाहिड़ी जी की तो इनके भी कुछ बुक्स हैं, जैसे कि दी नेम सेक, दी नेम सेक है, इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज है, ठीक है, interpreter of melodies and Roman stories, ये इनकी कुछ बुक्स के नेम हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, seventeenth question, which of the following reasons can be attributed to the excessive pressure on agricultural land in India, यानी कि भारत में कृषि भूमि पर अत्यधिक दबाव के निम्नलिखित में से कौन सा कारण जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। अब दबाव का मतलब क्या है, प्रेशर का मतलब क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल ये पार्ट ऑफ लैंड है, यहाँ पे आपको खूब चीज़ें उगाने लगो, खूब चीज़ें, तो इस पर प्रेशर पड़ेगा कि नहीं। जैसे कि आपको मैं बोल दूँ कि अभी आप पाँच घंटे पढ़ते हो, आठ घंटे पढ़ो, दस घंटे पढ़ो, तो आप पे प्रेशर आएगा, यानी कि आप उतनी ही चीज़ में बहुत सारी चीज़ें या तो उगा रहे हो, यानी कि इसको बोल सकते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग, बहुत सारी चीज़ें को क्रॉपिंग कर रहे हो। Division of land, division of land कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया की ये बहुत बड़ी वो है कि जैसे बंटवा बंटवारा होता है, ठीक है, तो बंटवारे में क्या होती है, लैंड डिवाइड होती है और उससे लैंड की प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। कैसे, जैसे अभी ये लैंड दो पार्ट में बट गई, ये ये पार्ट और ये पार्ट मान लेते हैं, तो यहाँ पे अब इसकी आउटर का ये मतलब बनेगा जिसको मेड़ बोलते हैं ना, अगर हम बात करें तो मेड़ बोलते हैं ना इसको, तो ऐसे करके क्या होगा कि जो पार्ट ऑफ लैंड है वो कम हो जाता है, और जब आप फिर उसमें ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल इक्विपमेंट का यूज़ नहीं करते हो, बस छोटे मोटे इक्विपमेंट्स का यूज़ करके फिर उसमें ग्रो करते हो, तो ये भी प्रेशर डेवलप करता है। Size of unprofitable land holding, size of unprofitable land holding, ये भी यानी कि जो अलाभकारी भूमि जोत का आकार है। बट राइट ऑफ इनहेरिटेंस अगर हम बात करें, राइट ऑफ इनहेरिटेंस का मतलब ये है कि जैसे कि जो प्रॉपर्टी है वो ज़्यादातर लड़के इनहेरिट करते हैं, लड़कियों को नहीं मिलती है प्रॉपर्टी, तो ये कहीं से एक तरह से प्रेशर नहीं पुट करता एग्रीकल्चर लैंड में अगर हम देखें, चाहे वो लड़की को मिले चाहे लड़के को मिले। तो आंसर क्या होना चाहिए यहाँ पे, B C and D, option number second. Question number eighteen, which of the following river flowed through Magadh. Sorry, ये एक्चुअली क्वेश्चन ये था पहले, तो इसको मैंने चेंज किया था, इसको हटा दीजिए बिकॉज ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मगध से कौन सी रिवर फ्लो करती है, Ganga and Krishna, Ganga and Yamuna, Ganga and Son या फिर गंगा एंड कोसी। तो मगध है क्या, तो अगर हम बात करें यहाँ पे आ, कुछ टाइम पीरियड की अगर मैं बात करूँ, सिक्स्थ से लेके फोर्थ सेंचुरी बीसी का जो टाइम पीरियड था, six century six century BC से लेके फोर्थ सेंचुरी बीसी का जो टाइम पीरियड था, वहाँ पे सिक्सटीन महाजनपद जो है इमर्ज करते हैं इंडिया में, ठीक है। सिक्सटीन महाजनपद जिनकी यहाँ पे आप देख सकते हैं, इनकी कैपिटल बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, जैसे अंगा की चंपा थी, मगध की राजगिरी, ठीक है, काशी, वत्स की कौशाम्बी, कौशल की श्रावस्ती, सुरसेना की मथुरा, ठीक है, ये सारी आपको पता होनी चाहिए। उसी में से एक आपका था दैट वाज मगध, ठीक है, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो। मगध सबसे पावरफुल यहाँ पे था और उसके भी रीज़न थे, क्योंकि इसकी जो पहले कैपिटल थी, क्योंकि इसका जो लोकेशन था वो बहुत स्ट्रैटेजिक था। लोकेशन अगर हम बात करें तो प्रेजेंट टाइम जो बिहार वाला ये जो रीजन है यहाँ पे था, तो सबसे ईस्टर्न साइड में था। इसकी जो पहली कैपिटल है जिसको हम राजगिरी के नाम से जानते हैं, ये फाइव हिल्स से सराउंडेड थी, और देन बाद में इसकी जो कैपिटल शिफ्ट हुई, जो करी किसने, पाटलिपुत्र में हुई कैपिटल, ये एक तरह से गंगा और सोन के कॉन्फ्लुएंस में लोकेटेड थी पाटलिपुत्र, ठीक है। तो आंसर पहली बात ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। तो इसकी वजह से बहुत ही स्ट्रैटेजिक पोजीशन थी, और इसको चेंज किया उडाइन ने। ये उडाइन कौन था, तो मगध जो एम्पायर था इसमें डिफरेंट डायनेस्टीज़ का रूल हुआ।
कल भी मैंने आपको समझाया था कि जैसे विजयनगर एम्पायर था उसमें डिफरेंट डायनेस्टीज आई, संगम, सुलुफ, तुलुफ, अराईवीडू। कैसे? जैसे यूपी है, यूपी में सपा, बसपा, भाजपा है तो यूपी, लेकिन उसमें पार्टी चेंज हो रही है। वैसे इस एम्पायर में डायनेस्टीज चेंज हो रही तो मगध में भी डिफरेंट डायनेस्टीज आई। सबसे पहले जो डायनेस्टी आई उसका नाम था हर्यंका डायनेस्टी। हर्यंका डायनेस्टी का फाउंडर था बिंबिसार। बिंबिसार का बेटा था अजात शत्रु और अजात शत्रु का बेटा था उडाइन, ठीक है। तो बिंबिसार, बिंबिसार के रिगार्डिंग एक चीज़ याद रखना कि इसने एक फिजिशियन जिसका नाम था जीवक, उसको भेजा था अवंती, ये यहाँ पे एक महाजनपद हुआ करता था जिसकी कैपिटल उज्जैनी हुआ करती थी। तो उसके वहाँ के जो राजा थे उनको बीमारी हो गई थी जॉन्डिस की, तो जॉन्डिस की बीमारी ठीक करने के लिए जीवक को भेजा था, ठीक है। बिंबिसार का बेटा था, सॉरी हाँ बिंबिसार का बेटा था अजातशत्रु, अजातशत्रु का बेटा था उडाइन। तो उडाइन ने कैपिटल को शिफ्ट किया था। इसके बाद जो डायनेस्टी आई थी वो हमारी शिशुनागा डायनेस्टी थी, वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं शिशुनागा डायनेस्टी। इसके बाद आती है नंदा डायनेस्टी। नंद वंश को सेटअप करता है महापद्मानंद, लास्ट रूलर था धनानंद, और धनानंद को हरा के आते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, और यहाँ से सेटअप करते हैं मौर्य डायनेस्टी, जो इस पूरे मगध एम्पायर की सबसे इंपॉर्टेंट डायनेस्टी थी, सबसे बड़ी डायनेस्टी थी, जिसके टाइम पीरियड पे सबसे ज़्यादा एरिया इंडिया का एक पर्टिकुलर डायनेस्टी के पास था। वो हम पढ़ेंगे जब मौर्यन का कोई क्वेश्चन आएगा, तो ठीक है। तो अभी के लिए आपको ये जो सोलह की इनकी कैपिटल है वो याद रखनी है अच्छे से, ठीक है। जैसे कि वज्जी की वैशाली या मल्ला की कुशीनारा, ये सब आपको याद होनी चाहिए। कुछ भी कुछ भी बनाए तो आपको पता होनी चाहिए। जैसे वी से वज्जी है, वी से वैशाली, इस तरह से आप याद कर सकते हैं। जो अस्मक है जिसको अस्सक के नाम से जानते हैं, इसकी कैपिटल प्रतिष्ठान या फिर पैठान, ये सबसे साउथ में जो प्रेजेंट डे महाराष्ट्र है वहाँ पर लोकेटेड है। अवंती की कैपिटल उज्जैनी थी। तो ये सब आपको याद रखना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा second last question of the day, which of the following act is also known as Morley Minto reforms के सुधार के रूप में किसे, किस एक्ट को जाना जाता है, किस अधिनियम को जाना जाता है? तो ये हम जानते हैं Indian councils act of nineteen zero nine, sorry एक second, Indian councils act of nineteen zero nine जो उन्नीस सौ नौ का एक्ट था। वैसे ये होना चाहिए government of India act, Indian councils act, but क्योंकि एसएससी का जो एग्जैक्ट ऑप्शन रहता है वही मैंने रखे हैं यहाँ पे, कुछ चेंज नहीं किया अपने आप से, ठीक है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट होना चाहिए कायदे से तो, लेकिन अब क्योंकि नाइनटीन जीरो नाइन में सिर्फ एक ही है इंडियन काउंसिल एक्ट, तो उसी के सम, उसी के साथ ही हम जाएंगे। ये एक्ट आया था नाइनटीन जीरो नाइन में। इसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स इस नाम से इसलिए जानते हैं बिकॉज उस टाइम पे इंडिया का सेक्रेटरी इन जनरल हुआ करता था मॉर्ले। सेक्रेटरी कौन होता था? जो ब्रिटेन की पार्लियामेंट का एक एमपी यानी सांसद होता था, जो वहाँ पे बैठता था और इंडियन अफेयर्स को मैनेज करता था। मिंटो उस समय का वॉइस रॉय था, और इसीलिए क्योंकि वॉइस रॉय था इसको हम कम्यू फादर ऑफ इंडियन कम्युनलिज्म बोलते हैं, ठीक है। इसको हम बोलते हैं फादर ऑफ इंडियन कम्युनलिज्म, यानी कि जो भारतीय सांप्रदायिकता का जनक हम बोल सकते हैं मिंटो को। क्यों? क्योंकि इस 1909 एक्ट ने सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था सेपरेट इलेक्टोरेट्स को। सेपरेट इलेक्टोरेट्स क्या होते हैं? पृथक निर्वाचन। किसके लिए? मुस्लिम्स के लिए सबसे पहले दिए थे, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि मुस्लिम्स के लिए सिर्फ मुस्लिम, यानी कि कोई मुस्लिम बंदा एक तो यहाँ से खड़ा होगा और यहाँ पे जो मुस्लिम रह रहे हैं इस एरिया में वही वोट कर सकेंगे, हिंदू या फिर कोई और वोट नहीं कर सकते हैं। तो इसको हम बोलते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट।
इस 1919 का जो एक्ट आया था इसको हम बोलते हैं मॉन्टैग्यू चेल्मफोर्ड रिफॉर्म्स। अब इसको मॉन्टैग्यू चेल्मफोर्ड रिफॉर्म क्यों बोलते हैं? ऑब्वियस सी बात है, मॉन्टैग्यू उस समय सेक्रेटरी होगा, जो चेल्म्सफोर्ड होगा वो उस समय वॉइस रॉय था 1919 में, इसलिए, ठीक है। तो आपसे कभी पूछ लेता है कि जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था 13 अप्रैल 1919 को, उस समय कौन था वॉइस वॉइस रॉय? तो चेल्म्सफोर्ड होगा। तो इसने इस सेपरेट इलेक्टोरेट को और एक्सटेंड किया और इसने दूर दूर तक फैलाया, किसको? एंग्लो इंडियन को दिया, क्रिश्चियंस को दिया, इन सबको भी इसने एक्सटेंड किया फर्दर। बाकी हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 को भी थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पे, और चलिए देख ही लेते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। और एक चीज़ जो नाइनटीन नाइनटी, सॉरी, 1909 का ये एक्ट था, इसने एक और काम किया था। इसने ये बोला था कि अब वॉइस रॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एक इंडियन भी होगा, और वो पहले इंडियन बने सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, ठीक है। इनको सत्येंद्र नाथ टैगोर से मत कंफ्यूज करिएगा, जो पहले इंडियन थे जिन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जाम को क्रैक किया था, वो अलग हैं, ये अलग हैं। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा पहले इंडियन बने वॉइस रॉय एग्जीक्यूटिव के काउंसिल में, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, चलो अभी नहीं बताते हैं, अभी तो इतने सारे हम लोग लेक्चर्स करेंगे तो वहाँ पे डिटेल में देखेंगे, बिकॉज अगर मैं 1919 का बताऊँगा तो 1935 का भी साथ में मुझे बताना पड़ेगा, क्योंकि दोनों आपस में कोरिलेटेड हैं। And the last question for the day is which device was invented by Carl Friedrich Gauss and William Edward Weber in 1833। तो कौन सी उपकरण का उन्होंने आविष्कार किया था? Transistor, electromagnetic telegraph, optical measure या फिर पार्टिकल एक्सेलरेटर। तो उन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेलीग्राफ का जो है आविष्कार किया था कार्ल फ्रेडरिक गॉस और विलियम वेबर ने इन 1833। तो यहाँ पे आज का हमारा होता है लेक्चर खत्म, और 20 नए क्वेश्चन हम लोगों ने देखा और काफ़ी सारी नई चीज़ें देखी, जैसे मानसून के बारे में, फॉरेस्ट, सेल, ये सारी चीज़ें। तो अभी मैं बहुत ज़्यादा आपको लोड नहीं कर रहा हूँ, मुझे पता है लोड तो थोड़ा सा पड़ रहा होगा, लेकिन धीरे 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 सारी चीज़ें हम लोग की इस तरह से कवर अप होती चलेंगी। बस आपको करना ये है कि रिवीजन करते रहें मल्टीपल, और जिन लोगों को ये इसकी जो पीडीएफ है वो PARMAR SSC Telegram पे बात तो पहले तो मिल जाएगी। खुद से अगर आप नोट्स बना रहे हैं वेल एंड गुड, लेकिन अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो परमार अकेडमी ऐप पे जाके कोर्सेज सेक्शन में जाके पीडीएफ कोर्स ब्रैकेट में पार्ट 3 लिखा होगा, उसको चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको सब्सक्रिप्शन बेसिस पे, यानी 1 मंथ 2 मंथ 3 मंथ्स के बेसिस पे हैंड रिटन नोट्स इंग्लिश में अलग, हिंदी में अलग आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और वहाँ से आप नोट्स या तो पहले डाउनलोड करके भी लेक्चर को अटेम्प्ट कर सकते हैं, यानी पहले आपने नोट्स को डाउनलोड कर लिया, देन आप लेक्चर को कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, धन्यवाद।